इसे गुंडई कहेंगे या सत्ता की हनक। मुखिया जी को वोट नहीं मिला तो जनाब ऐसे बौराए कि अपने कार्यकाल में बनाई सड़क को ही उखाड़ दिया और लोगों की आवाजाही ठप कर दी। चौंकिए नहीं, यह मामला jehanabad का है। jehanabad जिले के नौरू पंचायत में वोट नहीं मिलने से नाराज पूर्व मुखिया ने सरकारी खर्च पर बनी सड़क तोड़ डाली। हालात ये कि सड़क टूटने के कारण कई गांव की आवाजाही प्रभावित है। पूर्व मुखिया के इस हरकत की शिकायत लेकर लोग डीएम ऑफिस पहुंचे और उनके खिलाफ कार्रवाई की मांग की।
अधिकारी महोदय के पास आवेदन लेकर आए हैं कि मिश्र बीघा से सिवल बीघा रोड का निर्माण 20 साल पूर्व जिला परिषद कार्यालय के द्वारा किया हुआ था। उसमें मिट्टी भराई एवं सोलिंग का काम कार्य पूर्ण रूप से हुआ था।
घर हम डी एम ऑफिस अइली है। छोटन मुखिया ढलैया करलन पहले रोड बनैलन और फिर हर जोत देलन। हमनी के मर्दाना औरत सब कोई ओजा गेली बस सबके रोड़ा से मारे लगलन, माथा फोड़ देलन, हाथ गोड़ तोड़ टाड़ देलन।
रोड के मामला में आए थे, रोड बनने के लिए रोड़ा गिरा और मट्टी बिछा, इस चलते हुए आए छोटन मुखिया और जोत दिए। और जोतने के बाद सबको इधर से गया, रोडवारी किए और घर चढ़ के मारे।
डीएम कार्यालय पहुंचे लोगों ने कहा कि jehanabad सदर प्रखंड के नौरू पंचायत में पूर्व मुखिया नागेंद्र यादव और छोटन यादव मुखिया रह चुके हैं। उन्होंने ही सिवल बिघा गांव में सड़क के लिए सोलिंग कराई, लेकिन जब पंचायत चुनाव में हार गए तो उन्होंने तो जर्जर हो चुकी सड़क का जब मुखिया बिहारी यादव ने पीसीसी सड़क बनाने का निर्णय लिया तो पूर्व मुखिया छोटन यादव और उनके समर्थकों ने ट्रैक्टर चलाकर सड़क को तोड़ दिया। ग्रामीणों का कहना है कि चुनाव में पूर्व मुखिया को वोट नहीं दिया तो वे गुस्से में आकर सड़क नहीं बनने दे रहे हैं।
रोड का आवागमन चालू करने के करने के लिए मिट्टी भराई एवं रोड़ा देकर चालू कर रहे थे तो पूर्व मुखिया द्वारा आकर रोका गया, ट्रैक्टर से रोड काटा गया। इसी बीच दोनों गांव के लोग भी आए, सिविल के लोग, झड़प हो गया। और वो रास्ता पांच गांव का रास्ता है, कम से कम दस हज़ार आबादी का वो रास्ता है, उसको पूर्व मुखिया द्वारा रोका जा रहा है।
जोतवा दिए थे ट्रैक्टर से।
कब के घटना है ये?
पर तीन तारीख का।
ओ, तो आप आज लोग आप लोग कहाँ आए हैं आज?
डीएम ऑफिस आए हैं।
ओ, समस्या लेके क्या चाहते हैं आप लोग?
हम्म, समस्या रोड क्लियर होना चाहिए।
हमारे संवाददाता सैयद मुशर्रफ इमाम मौके पर पहुंचे और उन्होंने लोगों से बातचीत की। लोगों ने कहा कि इतना ही नहीं, पूर्व मुखिया ने तो सड़क वाली जमीन पर अपना दावा भी कर लिया है।
अभी हम खड़े हैं jehanabad जिले के नौरू पंचायत का एक बीघा है, सिवल बीघा। यहाँ पर एक सड़क है जिसकी तस्वीर आप देखिएगा और देख रहे होंगे। यहाँ पर जो लोग जमा हैं, इन लोगों का कहना है कि यहाँ पे जो सड़क बनी हुई थी और जो हम लोगों ने वोट नहीं दिया, यहाँ के जो पूर्व मुखिया हैं उन्होंने आक्रोश में आके यहाँ पर की जो ईंट की जो पूरी सड़क थी उसको उखाड़ दिया है। आइए इन्हीं लोग से बात करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
जी महेंद्र यादव।
महेंद्र जी, क्या मामला है पूरा, क्या है पूरा बताइए।
सर आज से 10-15 साल जब मुखिया जी जीते थे तो उन्हीं को रोड बनाया हुआ है ये।
अच्छा अच्छा।
उन्हीं को मट्टी भराया हुआ है, उन्हीं को भरा ले कुछ दिन के बाद 10-15 साल के बाद जब ये रोडी पक्कीकरण नहीं हुआ तो हम लोग सोचे कि दूसरा मुखिया बदलेंगे तो पक्कीकरण कर देंगे, तो उनको हम वोट नहीं दे कर करके हम बिहारी मुखिया के वोट दिए थे।
हम्म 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 हम्म
और बिहारी मुखिया वही रोड बनाने लगे तो इसी क्रम में है जो उखाड़ दिए और कहें कि हम रोड बनने नहीं देंगे।
अच्छा अच्छा, जो पूर्व मुखिया है।
और हाँ, जो और है मारपीट हम लोग के किए थे और फिर कल हम लोग डीएम ऑफिस गए तो जो नतीजा है सामने देख लीजिए सर।
चलिए, यहाँ पे हमारे साथ कुछ महिलाएं भी हैं, उनसे भी बात करते हैं।
मास्टर जो थे संदीप जी स्कूल में बच्चा के पढ़ा रहे थे, वो छोड़ के आके सबसे आगे रोडवारी किए हैं और घर पर चढ़ के भी मारे हैं।
संजीव सर।
क्या मतलब उन्होंने कहा कि रोड नहीं बनेगी ये वाली?
नहीं बने
नहीं, रोड नहीं बनने देंगे, वोट नहीं दिए हो, इसके चलते।
हम्म अच्छा, आप भी अभी कुछ आप भी बोले थे, क्या बोले थे आप बताइए।
छोटन मुखिया थे, पहले से उसको वोट दिए थे, जिताए और पहले से वोट दे के सर और अब पहले से भी खरंजा बिछा दिए।
हम्म हम्म हम्म
अब बिछाला को अपन में वही खरंजा पर भी रोड बन रहा था, बिहारी मुखिया बना रहे थे और वही बिहारी मुखिया बना रहे थे, तब वही छोटन मुखिया होने से आ गया।
हम्म
संजीव सर स्कूल में से आके घर पर चढ़ के सर हमको के ईंटा पत्थर से मारे लगे।
वो बच्चा का चीज देंगे।
अब बच्चा के का वो पढ़ाएंगे सर।
हम्म हम्म
और छोटन मुखिया भी आके और घर पर चढ़ के कहें कि हम गोली बंदूक से सबको मारेंगे।
अच्छा, यहाँ पे झड़प भी हुआ था।
झगड़ा भी हुआ था।
अच्छा
छोटने मुखिया और संजीव सर सबके झगड़ा करे थे, मारे थे ईंटा पत्थर से।
अच्छा, जो पूर्व मुखिया थे वो।
हाँ हाँ वही सर।
चलिए, हमारे साथ और युवा भी हैं, आप बताइए क्या हुआ यहाँ पर, आप लोगों ने क्या देखा? आप झड़प भी हुआ है, सड़क को तोड़ा गया, क्या मामला है पूरा?
पहले से मामला था कि पंद्रह से बीस बरस से छोटन मुखिया से हम लोग वोट दे रहे थे, तो उन लोग से बोल बोला जा रहा था कि मुखिया जी रोड के बनवाने की कोशिश कीजिए, तो खाली टहला दे रहे थे कि बनेगा बनेगा बनेगा, नहीं बनने दिए।
हम्म हम्म हम्म
फिर दूसर मुखिया है श्याम बिहारी सिंह, तो उसने बोला कि मेरे को वोट दीजिए, मैं रोड बनवा दूंगा।
हम्म
उसने वादा के बावजूद ही रोड बनवाने गए थे, तो ईंटा पत्थर जितना था सब बिछ गया था। दो दो दिन के बाद इस पर ढलैया होना चालू होने वाला था, तो पूर्व मुखिया छोटन मुखिया थे जो उसने बोला कि ये रोड नहीं बनेगा।
हम्म
तो हम लोग पूछे क्यों नहीं बनेगा, तो ये बोला कि हमको वोट नहीं दिया इसी के चलते नहीं बनने देंगे और मेरा ही ज़मीन में जा रहा है।
हम्म हम्म
तो फिर उसका आया भतीजा संदीप कुमार, तो इसने आया स्कूल में से डायरेक्ट और ईंटा पत्थर गोली बंदूक लेके सबको घर पर चढ़ पूरा झगड़ा हुआ था, जिसमें दो लोग घायल भी थे हम लोग देने से, दो लोग जख्मी पूरा ज़बरदस्त हुए थे।
अच्छा, यहाँ पे झड़प भी हुआ, लड़ाई झगड़ा भी हुआ। अच्छा अच्छा, जख्मी भी दो लोग हुए थे। हम्म
दो दो दिन तक तो सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती हुए थे।
हम्म हम्म
यही के चलते बोले कि हम लोग के वोट नहीं देंगे तो रोड नहीं बनने देंगे। और घर पर
अच्छा, आप लोग वोट नहीं दिया इसीलिए वो रोड नहीं बनने दे रहे हैं।
इसीलिए रोड नहीं बनने दे रहे थे।
चलिए यहाँ पे एक बुजुर्ग भी आइए, उनसे ही बात करते हैं। बाबा आप आप अपना बात बताइए, यहाँ पर जो घटना घटी क्या हुआ सड़क को?
वही बात है, रोडे के मामला है और रोडे के क्राइम से एक वातावरण हुआ।
हम्म हम्म हम्म
जैसे बीस बरस पहले का यह रोड बना हुआ है, आप भी देख रहे हैं, और बीस बरस तक उनको वोट दिए।
हम्म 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 हम्म।
जब हम लोग सोचे कि भाई पक्की हो या ना रहा है, कच्ची में तो सब दिन पानी पड़ता था, पूरा एकदम खाई होल था। हम लोग कहें कि भाई इसको कम से कम ढलाई भी कर दीजिए कि आने जाने का सुविधा हो जाए। तो बोले कि ठीक है, होगा होगा, अगले बार। ऐसे करते करते पंद्रह साल पार हो गया, बीसवां ही चढ़ा, दूसरा मुखिया जीत गए श्याम बिहारी सिंह। तो उन लोग से यही कहना था कि हमको रोड बना दीजिएगा, आपको वोट देंगे। तो वोट दिए, वो जीत भी गए, तो रोड बनाने का काम किए। और रोड जब बनाने का काम किए तो वो कहे कि नहीं ये मेरा ज़मीन में है। कहे कि नहीं भाई, हम लोग का एक तरफा ये पंचायती हो के आप ही लोग बनवाए हैं।
बहरहाल सड़क उखाड़ने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। प्रशासन जांच की बात कह रहा है, लेकिन पूर्व मुखिया के इस कारनामे की खूब किरकिरी हो रही है। jehanabad से सैयद मुशर्रफ इमाम की रिपोर्ट, बिहार तक।